हाय हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे board committees under the SEBI listing regulations, यानी कि SEBI LODR के अंदर हमें कौन कौन सी बोर्ड कमिटीज़ दे रखी हैं जो कि हमें बनानी है। अब वो जो बोर्ड कमिटीज़ है वो हमें बनाने के लिए बता रखा है और उसकी क्या कॉम्पोजिशन होगी, कौन कौन उसके अंदर मेंबर्स होंगे और कब कब उनकी मीटिंग होगी, वो क्या काम करेंगे, ये सारी चीज़ें हमें बता रखी हैं। तो हमारे पास मेन कमेटीज़ के रिगार्डिंग चार रेगुलेशन आते हैं। कौन कौन से regulation? Regulation 18, regulation 19, regulation 20 and regulation 21। इन चार रेगुलेशन में कौन कौन सी कमेटी की बात की गई है? Regulation 18 के अंदर ऑडिट कमेटी की बात की गई है, Regulation 19 के अंदर नॉमिनेशन एंड रेम्यूनरेशन कमेटी की बात की गई है, Regulation 20 के अंदर स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी की बात की गई है और Regulation 21 के अंदर रिस्क मैनेजमेंट कमेटी की बात की गई है। इन चारों कमेटीज़ को हम एक साथ देखते हैं और कंपेयर करते हैं कि चारों कमेटीज़ के अंदर क्या फ़र्क रहता है और किस किस तरीके से क्या क्या मेंबर्स इनके अंदर रहते हैं। तो सबसे पहले अगर हम ऑडिट कमेटी की कॉम्पोजिशन देखें तो उसके अंदर कौन कौन होगा। तो यहाँ पे इसने सबसे पहले बोला कि जो ऑडिट कमेटी होगी उसके अंदर कौन होगा, कंप्राइज एटलीस्ट 3 डायरेक्टर्स। तो सबसे पहले 3 डायरेक्टर्स हमें एटलीस्ट चाहिए ही चाहिए, वही मिलकर ऑडिट कमेटी बनाएंगे। In audit committee there can not be less than 3 directors. तो 3 directors is a minimum quantity, इससे कम डायरेक्टर्स ऑडिट कमेटी को नहीं बना सकते। नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन डायरेक्टर के अंदर भी कितने चाहिए हमें, एटलीस्ट 3 डायरेक्टर। तो नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी हो, ऑडिट कमेटी हो, दोनों के अंदर हमें 3 डायरेक्टर चाहिए। स्टेक होल्डर कमेटी के अंदर भी हमें कितने चाहिए, 3 डायरेक्टर्स ही चाहिए, ठीक है। और रिस्क मैनेजमेंट कमेटी के अंदर minimum 3 members with majority of them being member of the board of directors including at least 1 independent directors. बोला इसने भी यही है कि मिनिमम 3 मेंबर्स हों, मतलब 3 डायरेक्ट, मतलब इसने बोला कि मुझे मिनिमम 3 मेंबर्स चाहिए। रिस्क मैनेजमेंट कमेटी क्या बोलती है, मुझे मिनिमम 3 मेंबर्स चाहिए जिसके अंदर से इन तीनों में से मेजॉरिटी जो है वो कहाँ से हो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में से उठा के रखे गए हो। यानी कि इसके अंदर जो मेंबर्स हैं वो अदर देन डायरेक्टर्स भी हो सकते हैं। तो ये बोल रहा है कि मुझे एटलीस्ट 3 मेंबर्स चाहिए जिसमें से मेजॉरिटी जो है, यानी कि अगर 3 ही मेंबर बना रहे हो तो एटलीस्ट 2 जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से होने चाहिए। अगर आप, अ, 4 बना रहे हो तो एटलीस्ट 3 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से होने चाहिए। अगर आप 5 बना रहे हो तो एटलीस्ट 3 या 4, अ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से मेंबर बनने चाहिए इसके अंदर। तो एटलीस्ट 3 मिनिमम डायरेक्टर्स चाहिए, और सॉरी 3, अ, मिनिमम मेंबर्स चाहिए, और जितने भी मेंबर्स होंगे उसमें से majority of members should be from where, they should be from board of directors. और ये जो आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में से उठा के इन, अ, जिनको भी आप रिस्क मैनेजमेंट कमेटी का मेंबर बनाओगे उनमें से एक एटलीस्ट एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी होना चाहिए। तो रिस्क मैनेजमेंट कमेटी ने थोड़ी सी कंडीशन ज़्यादा रख दी। इसने बोला कि मुझे ज़रूरी नहीं है कि आप बोर्ड के जो डायरेक्टर्स हैं उन्हीं को सिर्फ मेरा मेंबर बनाओ, आप किसी और से किसी और लोगों से मिलके भी मैं मेरी कमेटी बना सकते हो, but in my committee majority should be from board of directors, कि वही लोग हों जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, और एटलीस्ट जिन भी डायरेक्टर्स को आप मेरे में रखोगे उनमें से एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। तो इन्होंने कुछ नहीं बोला, इन्होंने बोला भाई कुछ मैं, हम नहीं बता रहे, हम कह रहे हैं सीधा सीधा तीन डायरेक्टर्स को उठा के हमसे कमेटी बना दो। इसने भी यही बोला, इसने भी यही बोला, लेकिन इसने थोड़ी सी कंडीशन ज़्यादा रख दी। फिर आगे ऑडिट कमेटी क्या बोलती है? Two third of the members of the audit committee shall be independent director. ये बोलते हैं कि जितने भी आप मेंबर्स बनाओगे हमारे अंदर, उससे एटलीस्ट टू थर्ड जो है वो कैसे होने चाहिए? इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए। टू थर्ड इंडिपेंडेंट मांग रहा है। और नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी तो इससे भी आगे बढ़ गई, बोलता है मुझे तो सारे के सारे डायरेक्टर जो हैं नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स चाहिए। इसने सिर्फ क्या बोला? इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए टू थर्ड। इसने बोला कि मुझे नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर चाहिए, कितने? सारे ही डायरेक्टर जो हैं they should be non executive director, no director should be executive director. तो जो होल टाइम डायरेक्टर हो गए, मैनेजिंग डायरेक्टर हो गए, वो नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी का पार्ट नहीं हो सकते, क्योंकि देखो उनका इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो जाएगा इसके अंदर अगर आप बेसिकली देखोगे तो, क्योंकि एक तरीके से उनको सैलरी मिलनी है तो वो अपनी सैलरी को कितना भी करवा सकते हैं, तो ये एक मेजर रीजन है। फिर इसके बाद इसने बोला था committee shall have at least one independent director. इसने बोला स्टेक होल्डर ने मुझे आप एक भी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर देखोगे दे दोगे ना मैं उसमें भी खुश हूँ। तो इसने बोला मुझे दो तिहाई इंडिपेंडेंट दे दो, इसने बोला मुझे सारे नॉन एग्जीक्यूटिव दे दो, इसने मुझे बोला कि मुझे एक इंडिपेंडेंट दे दो, इसने भी बोला था एक ही इंडिपेंडेंट दे दो। फिर in case of listed entity having outstanding S R equity shares, अब इसने बोला कि अगर ऐसी लिस्टेड एंटिटी है जिसके अंदर एस आर इक्विटी शेयर्स जो है वो आउटस्टैंडिंग है, तो उस सिचुएशन के अंदर जो ऑडिट कमेटी है shall, uh, shall only comprise of independent director. तो वहाँ पे क्या होगा कि सिर्फ जो ऑडिट कमेटी के अंदर जितने भी डायरेक्टर्स होंगे वो सारे इंडिपेंडेंट होंगे। फिर ये वाली कंडीशन टू थर्ड वाली नहीं लगेगी, फिर आपको सारे के सारे डायरेक्टर जो हैं वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाने पड़ेंगे। किस सिचुएशन के अंदर? अगर उस कंपनी के अंदर outstanding S R equity shares हैं तो। So in audit committee then all the director will be independent director. यहाँ पे इसने बोला at least fifty percent of the independent director shall be independent director. इसने बोला कि एटलीस्ट पचास परसेंट डायरेक्टर जो है वो इंडिपेंडेंट होने चाहिए। पहले तो इसने बोल दिया था कि मुझे सारे के सारे नॉन एग्जीक्यूटिव चाहिए, अब इन नॉन एग्जीक्यूटिव में से भी फिफ्टी परसेंट जो है वो कैसे होने चाहिए? इंडिपेंडेंट होने चाहिए। ठीक है, इसने बोला था मुझे दो तिहाई इंडिपेंडेंट चाहिए, लेकिन बोल दिया कि अगर outstanding S R equity shares हैं then in that situation my all directors should be independent directors only. और यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जितने भी डायरेक्टर्स हैं वो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हो, कुछ भी सिचुएशन हो, और आधे जो है वो फिफ्टी परसेंट जो है इंडिपेंडेंट होना जरूरी है। इसने बोला in case of listed entity having outstanding S R equity shares at least two third of the stakeholder relation committee shall comprise of independent director. इसने क्या बोल दिया था ऑडिट कमेटी ने, मुझे सारे के सारे इंडिपेंडेंट चाहिए अगर outstanding S R equity shares हैं। लेकिन जो ये वाली कमेटी है, कौन सी कमेटी है ये? स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी, ये बोल रही है कि अगर outstanding S R equity shares है तो मुझे दो तिहाई, अ, डायरेक्टर्स जो हैं, टू थर्ड डायरेक्टर्स जो हैं वो इंडिपेंडेंट चाहिए। ठीक है, और in case of listed entity, ये जो हम रिस्क मैनेजमेंट कमेटी देख रहे थे, अगर हमारे पास outstanding S R equity shares होते हैं तो यहाँ पे इसने बोला एटलीस्ट वन थर्ड जो मेरे मेंबर होंगे वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होने चाहिए। वैसे तो इसने बोलता मुझे एक भी दे दोगे मैं उससे खुश हूँ, बट अगर आपके outstanding, uh, S R equity shares है तो मेरे को कितने चाहिए, वन थर्ड जो है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चाहिए। और एक ये बच गया था बीच में, इसने क्या बोला कि अगर outstanding S R equity shares है, ये जो नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी थी, तो इसने बोला कि फिर उस सिचुएशन के अंदर मुझे two third of the nomination remuneration committee shall comprise of independent director. वैसे तो ये फिफ्टी परसेंट मांग रहा था, यानी कि हाफ मांग रहा था, अब ये सेवेंटी फाइव परसेंट मांग रहा है, टू थर्ड मांग रहा है कि अगर आउटस्टैंडिंग एस आर हुआ तो मुझे टू थर्ड चाहिए। तो यानी कि इन दोनों ने टू थर्ड मांगा, अगर outstanding S R equity shares हैं तो उस सिचुएशन में इन दोनों के पास इंडिपेंडेंट डायरेक्टर टू थर्ड होने चाहिए। इसके अंदर तो सारे ही ऑल जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाएंगे अगर outstanding S R equity shares हैं, और इसके अंदर कितने हो जाएंगे, वन थर्ड हो जाएंगे। फिर इसने दो बातें और बोली ऑडिट कमेटी ने, all members of audit committee shall be financially literate and at least one member shall have accounting और रिलेटेड फाइनेंशियल मैनेजमेंट एक्सपर्टीज। यानी कि ये बोल रहा है ऐसी कोई सिचुएशन इन तीनों कमेटीज में नहीं लगाई गई, इस कमेटी में लगाई गई ऑडिट कमेटी में। इसने बोला कि जितने भी मेंबर्स हैं ऑडिट कमेटी के वो फाइनेंशियली लिटरेट होने चाहिए, यानी कि उनको नॉलेज होनी चाहिए कि फाइनेंशियल फाइनेंशियल जो है कंपनी की बैलेंस शीट जो है, कैश फ्लो स्टेटमेंट जो है, पी एन एल जो है, वो उनको समझ आए पढ़ के, ठीक है। और एक व्यक्ति उनमें से ऐसा होना चाहिए जिसको एक्सपर्टीज़ हो इस काम के अंदर, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर, इस चीज़ के अंदर उसकी एक्सपर्टीज़ हो। तो ये ऑडिट कमेटी की कंडीशंस हुई। तो मुझे लगता है आपको साथ साथ याद हो रहा होगा, अगर आप इसको रिवाइज कर रहे होगे तो आ, मन में मतलब रोक के भी कर सकते हो, वैसे साथ साथ भी कर सकते हो, ये याद हो जाएगा। कॉम्पोजिशन क्लियर हो गई थी चारों कमेटी की, ऑडिट कमेटी की, नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी की, स्टेक होल्डर कमेटी की और रिस्क मैनेजमेंट कमेटी की। फिर हम आते हैं चेयरपर्सन के अंदर की that who will be the chairperson of particular committee. Audit committee का कौन होगा, नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी का कौन होगा, रिस्क मैनेजमेंट कमेटी का कौन होगा, स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी का चेयरपर्सन कौन होगा। ऑडिट कमेटी ने बोला कि मेरा चेयरपर्सन जो है वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए, ठीक है, सीधी सी बात इसने बोली। The chairperson shall be present at annual general meeting to answer the shareholder queries. और ये जो चेयरपर्सन जिसको अपॉइंट किया जा रहा है ये एजीएम के अंदर प्रेजेंट होना चाहिए ताकि ये जितने भी शेयर होल्डर्स की क्वेरीज हैं उनको आंसर कर सके। तो सीधी सी बात थी, बस इतनी सी इसने बोली। फिर हमारे पास आती है कौन सी committee, nomination and remuneration committee. इसने बोला कि जो मेरा चेयरपर्सन है वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। यहाँ तक बोल के आगे प्रोविजो ऐड कर रहा है। फिर ये क्या बोलता है कि जो चेयरपर्सन है लिस्टेड एंटिटी का, चाहे वो एग्जीक्यूटिव है या नॉन एग्जीक्यूटिव है, उसको आप अपॉइंट कर सकते हो as a member of the committee and shall not chair such committee. लेकिन फिर वो उस कमेटी के अंदर चेयरमैन नहीं होगा, यानी कि आप चेयरपर्सन जो है लिस्टेड एंटिटी का, प्रोवाइडेड that chairperson और लिस्टेड एंटिटी चाहे वो एग्जीक्यूटिव है या नॉन एग्जीक्यूटिव है, उसको आप एज ए मेंबर इस कमेटी के अंदर बना सकते हो। जैसे किसी और कमेटी का कोई चेयरपर्सन है उसको इसका मेंबर बना सकते हो, लेकिन वो ही व्यक्ति जो है इस भी इस कमेटी का भी चेयरपर्सन नहीं होना चाहिए। यानी कि मान लो ऑडिट कमेटी का चेयरपर्सन था, उसको आप इसका मेंबर बना सकते हो, लेकिन उस व्यक्ति को इस कमेटी का चेयरपर्सन नहीं बनाया जाएगा, या इनमें से किसी का भी अगर वो व्यक्ति चेयरपर्सन होता तो इस कमेटी का चेयरपर्सन उसको नहीं बनाया जाएगा, even though he is a independent person, independent director, तब भी यहाँ पे चेयरपर्सन नहीं बनाया जाएगा। क्यों? क्योंकि इसने यहाँ पे प्रोविजो दे दिया कि अगर वो किसी और कमेटी के अंदर, चाहे वो एग्जीक्यूटिव है, नॉन एग्जीक्यूटिव है, किसी और कमेटी के अंदर चेयरपर्सन है, तो यहाँ पे वो इस कमेटी का चेयरपर्सन नहीं बनेगा।
ठीक है, फिर यहाँ पे बोल रहा था chairperson of this committee shall be a non executive director. इसने इतना बोला, कह रहा मुझे इंडिपेंडेंट नहीं, मुझे नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो है आप चेयरपर्सन दे दो। इन दोनों ने तो इंडिपेंडेंट मांगे, इसने नॉन एग्जीक्यूटिव मांगा। और ये क्या मांग रहा है जो रिस्क मैनेजमेंट कमेटी वाला है, the chairperson of the risk management committee shall be a member of the board of director. ये बोल रहा है कि भाई कोई डायरेक्टर को ही, मतलब बोर्ड से उठा के किसी व्यक्ति को चेयरपर्सन बनाना, and senior executive of the listed entity may be member of the committee. ये तो हमें पता ही है, तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन किसी ना किसी बोर्ड मेंबर को यहाँ पे इसने बोला भाई मेरे पे इतना रहम कर लेना कि किसी बोर्ड वाले को ही बना देना, आप ऐसे किसी और को मत बनाना। इन दोनों ने और बातें बोली, नॉमिनेशन वाले ने और स्टेक होल्डर वाले ने। क्या बोल रहे हैं, the chairperson of may be present at the annual general meeting. यहाँ पे भी सेम बात बोल रहा है जैसे इसने बोली थी कि जो चेयरपर्सन है जो एजीएम के अंदर होगा ताकि वो शेयर होल्डर्स की क्वेरीज का आंसर दे सके। However it shall be up to the chairperson to decide who shall answer the queries. अब मान लो कहता है कि मैं आंसर नहीं दूंगा, तो वो ये भी बोल सकता है कि मेरे भी पे कोई और व्यक्ति जो है वो आंसर दे देगा। यहाँ पे भी यही बोल रहा है कि एजीएम के अंदर प्रेजेंट हो और सिक्योरिटी होल्डर्स के आंसर्स का जवाब दे, तो ये बातें ऐड कर दी। इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं बोला गया रिस्क मैनेजमेंट कमेटी में, ठीक है। Then हम आते हैं मीटिंग्स के ऊपर कि कितनी किसकी मीटिंग्स होंगी, कितनी बारी कौन मिलेगा। ये साल में एटलीस्ट चार बार मिलेगी ऑडिट कमेटी जो है, और दो, दो मीटिंग्स के बीच में 120 डेज का पीरियड जो है एलैप्स नहीं होना चाहिए दो मीटिंग्स के बीच में। तो जनरल बोर्ड मीटिंग का भी यही होता है, तो वही सेम चीज़ इसने बोल दी, चार बार ही मिलो और 120 दिन से ज़्यादा का फ़र्क नहीं आना चाहिए दो मीटिंग के बीच में। The committee should meet at least once in a year, एक बार ही मिल लो साल में, that is more than enough for nomination and remuneration committee. इसके लिए भी यही है कि एक बार ही मिल लो साल में, shall meet at least twice in a year, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट कमेटी को दो बार ही मिलना है, तो चार, एक, एक और दो, ये इनकी मीटिंग है कि कितनी बार ये साल में मिलेंगे। अब आता है क्वारम का कि कितने लोग जो है जब भी मीटिंग होगी उसके अंदर प्रेजेंट रहेंगे। तो quorum of audit committee meeting shall either be two members और one third of the member of the audit committee whichever is greater with at least two independent director. ये तो हमने नॉर्मल बोर्ड मीटिंग में भी देख रखी है ऊपर वाली बात की, आ, कम से कम दो मेंबर्स हों या फिर वन थर्ड हो, दोनों में से जो भी ज़्यादा है। लेकिन इसने एक बात और ऐड कर दी कि जितने भी मेंबर हो उसमें से एटलीस्ट दो जो है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ज़रूर हों क्वारम के लिए। तो ये बात हो गई ऑडिट कमेटी। इसके अंदर क्या बोल रहा था, quorum of the meeting of the nomination remuneration committee shall be either two members और वन थर्ड, वही सेम बात बोल दी, जो भी जो भी दोनों में से ज़्यादा है including at least one independent director. इसने सिर्फ वन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए बोला, इसने दो के लिए बोला था, इसने वन के लिए बोला कि वो प्रेजेंट होने चाहिए क्वारम के अंदर। बाकी क्वारम सेम है, दो या एक तिहाई जो भी ज़्यादा है वो प्रेजेंट होने चाहिए। इसकी क्वारम के लिए कुछ भी नहीं बोला स्टेक होल्डर कमेटी की, तो कितने भी लोग मिलो कर सकते हो आप। इसकी क्वारम के लिए क्या बोल रहा है रिस्क मैनेजमेंट के अंदर, the quorum for a meeting of the risk management committee shall be either two members और वन थर्ड, वही सेम आ गया, या तो दो मेंबर हो या वन थर्ड हो, दोनों में से जो भी ज़्यादा है।
वन मेंबर ऑफ बोर्ड, और इसमें से ये ज़रूरी है, ये तो इतना ही बोलता है कि मुझे बोर्ड में से भी एक व्यक्ति बिठा दोगे ना मैं उसी में खुश हूँ, मुझे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं चाहिए। तो एटलीस्ट एक व्यक्ति जो है इंडिपेंडेंट, सॉरी बोर्ड का मेंबर बैठ जाए इसके अंदर, वो इसके लिए काफ़ी है। The meeting of the Risk Management Committee shall be conducted in such a manner that on the continuous basis not more than 180 days shall elapse between the two consecutive meetings. तो 180 दिन से ज़्यादा नहीं बीतने चाहिए दो कॉन्जिक्यूटिव मीटिंग के बीच में, मतलब कि एक मीटिंग हुई, अगली meeting within one, 180 days हो जानी चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे था ना कि 120 डेज से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, तो यहाँ पे भी आप लिख सकते हो याद रखने के लिए कि दो मीटिंग के बीच में 180 डेज से ज़्यादा नहीं बीतने चाहिए। रोल ऑफ कमेटी बता रखा है कि कमेटी का क्या रोल है। The role of the audit committee and the information to be, uh, the role of the audit committee and the information to be reviewed by the audit committee shall be as specified in part C of schedule 2. ये तो हमें अलग से इन डिटेल पढ़ने हैं जो इनके रोल्स हैं, तो ये हम अलग से पढ़ेंगे कि इनके क्या-क्या रोल है, ठीक है। जैसे वही है कि हमें ना ये पार्ट डी शेड्यूल 2 में, पार्ट डी शेड्यूल 2 में, ये भी पार्ट सी शेड्यूल 2 के अंदर दे रखा है। इसका यहाँ पे बता रहा है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है वो डिफाइन कर देते हैं कि क्या रोल होगा रिस्क मैनेजमेंट कमेटी का, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी रिस्क मैनेजमेंट कमेटी की, और डेलीगेट कर सकते हैं monitoring and reviewing of the risk management plan की। जो भी रिस्क मैनेजमेंट प्लान है कि उसको आप बोलेंगे रिस्क मैनेजमेंट कमेटी से आप उसको रिव्यू कर लो, ठीक है, to the committee and such other functions as may deem fit. और इसके अलावा भी मतलब ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पे डिपेंड करते हैं कि वो क्या काम करवाना चाहते हैं रिस्क मैनेजमेंट कमेटी से, तो उसके लिए हमें अलग से कहीं नहीं बता रखा। जैसे कि आप उनको दे दो कि कवर साइबर सिक्योरिटी को देख लो या कुछ भी जहाँ पे भी रिस्क आपको दिख रहा है तो उस चीज़ की एरिया को कवर करने के लिए इनको बोल देते हैं। बाकी इनका जो काम है वो हमें part C schedule 2, part D schedule 2, part D schedule 2 के अंदर दे रखा है, उसको हम इन डिटेल अलग से देखेंगे वहाँ पे, जहाँ पे ऑडिट कमेटी का role, stake holder relationship committee का रोल, नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी का रोल इन डिटेल पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमारी ये चारों कमेटीज कवर हो जाती हैं कि इन कमेटीज़ के अंदर हमें क्या दे रखा है। Then we will see next regulation in next, next video जो कि विजिल मैकेनिज्म के बारे में बात करता है, विसल ब्लोअर पॉलिसी भी जिसको हम बोलते हैं। तो आई होप आपको ये चारों रेगुलेशन, Regulation 18, 19, 20, 21 समझ आए हों। बहुत इंपॉर्टेंट रेगुलेशन है from exam perspective, from real life purposes. So I hope आपको समझ आया हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.